क्या आपको पता है कि साल 2019 में एक ऐसा धूमकेतु हमारे सौर मंडल में खोड़ा गया था, जो किसी दूसरे सौर मंडल से आया था? इस धूमकेतु का नाम 2.I.Borisov रखा गया है. 2.I.Borisov धूमकेतु का आकार करीब 975 मीटर था, जो करीब 1,77,000 किलोमीटर प्रतिघंटे की रफ्तार से सफर कर रहा था. इस धूमकेतु की खोज, रूस के शौकियां अस्ट्रोनोमर जेनरडी बॉरिस ओफ ने 30 अगस्त 2019 को की थी. कुछ वैज्ञानिकों का ये कहना था कि ये धूमकेतु कुरूगर 60 नाम के एक सोलर सिस्टम से आया था, 2.I.Borisov धूमकेतु की खोज से वैज्ञानिकों को ये जानने का मौका मिला कि हमारे ब्रह्मांड में अन्यसौर मंडल भी मौजूद हैं. ये खोज अंतरिक्ष विज्ञान में एक महत्वपूर्ण उपलब भी है. ऐसे ही रोचक इन्फोर्मेशन्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें.